वीडियो मुंगेर उनिवर्सिटी में जो भी बच्चे पार 2 में पढ़ते हैं और जिनका ओनर्स हिस्ट्री ओनर्स है और जिनका पेपर 4 है तो उन लोगों का यह S3 है S3 से पहले आप लोगों का S1 और S2 अपलोड कर दिया गया है आप लोग पले लिज जाकर चेक कर सकते हैं S3 में हम लोग बात करेंगे Eucharist 4 और exercise फार, फारक पार में एक्सराइज 4 में आप लोगों को चाल सुटीय का बारे में पता चलेगा और फीर विभवपुन क्रांती exercise 5 में आप लोगों को पता चलेगा और Gems के बारे में पता चलेगा तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं देखिए सब इसमें जो जिसमें टिक लगा हुआ जिसके सब लगा हुआ इसमें dalते लगा है तो ये सब टिक लगा हुआ ृष वू χो है उसको आप लोग सब्सक्राइब सबसक्राइब क्रामवेल की पुत्री का क्या नाम था तो क्रामवेल की पुत्री का नाम हेनरी था रिचर्ड जो है वो इंग्लेंड का प्रोटेक्टर बना इंग्लेंड का क्या बना प्रोटेक्टर बना और रिचर्ड 1669 में संसत का फर्स्ट अधिवेशन किया और फिलिट उड ने इसे भं और रिचर्ण ने त्याग पत्र कभ दे दिया तो 1619 जिसमें त्याग पत्र दीज्थ डिया तो 1669 से सेनापती लेंबर्ट ने रंप को भंग कर दिया तो सेनापती लेंबर्ट ने रंप को भंग कर दिया यह रिचर्ट के बाद के सासनकाल का है मतलब क्रांबेल के बाद के बाद का है क्रांबेल के बाद सेनापती लेंबर्ट ने रंप को भंग कर दिया रिचर्ट के सासनकाल मे और नविन संसत का फिस्ट अडिवेशन, अप्रेल 1660 में हुआ, नविन संसत बनाया गया, इसका अडिवेशन जो हुआ, अप्रेल 1660 में हुआ, राजा ने इसे अमंत्रित नहीं किया था, इसलिए से कर्ण्वेंशन कहा गया है, चाल्स डूतिया ने ब्रेडा की घोसना की, य और ये ब्रेटा की घुसना के बारे में आगे फिर हम पढ़ेंगे चलिए देखते हैं चाल्स दूतिये इंग्लेंड में अपने बड़े पर अर्थात जनम दिन पर 29 मई 1660 को परवेश किया 29 मई को उसका बड़े है किसका तो चाल्स दूतिये का और आज भी आप लोगों का 29 म किया है अपने बड़े के दिन 29私 Ratio को परवेश किया तो आज 46 दूतिये इंग्लिकन घर्म इंग्लेंड का पर्मुक धर्म बना इंग्लीट का परमुक धर्म कह बना तो फिल्ट का यंग्लेंड कविल के बार्ष एंगर्ड के सासंट के बाद एंग्लीकन घर्म इंग्लेंड का परमुक बना चास योटिये 56 जा 163 का दो जुन एक जान और में कहा जाता रिचार्ट का ना तो कोई सिद्धान था ना विश्वास और ना ही सम्मान ये चार्ज दूत्य के बारे में कहा जाता है ये भी अब्जेक्टिव में पुछ सकता है वसे पर पढ़ लिजेगा ताकि याद रहे और चार्ज दूत्य के ने 1660 में इंग्लेंड में सिहासन पर आसीन हुआ चार्ज दू सब को क्या कर दिया गया सबको क्या कर दिया गया तो चार्ज दूत्य को 12 लाक पॉंड origin is ही साल इश्ञाए जाएगा संसे के दोरा Свिकृत के और यह 1601 से 1689 तक कार किया कब से कब तक 1601 से 1689 इस भी तक कार किया और नविन संसद में अधिकान सदस राइलिस्ट थे क्या थे राइलिस्ट थे चार्ल्स दूतिये का पर्थम मंतरी एड़़ौड हाइड था जिसे अरल ओफ कलेरंडन की उपादी दी गए थी ये भी आप लोगों को पिछली वीडियो में बताया था कि अरल ओफ कलेरंडन की उपादी एड़्वरौड हाइड को दिया गया था और इसको आधा राजा भी क आगे देखते हैं पिलग्रिम्स प्रोग्रेश के लेकर जॉन बैनियन को 12 सालों तक कारावास में रहना पड़ा यह important आप लोगों के लिए पूछ सकता है Pilgrims Progress के लिए कौन है तो John Bennion है और इन्हें जो हैं 12 सालों तक कारावास में रहना पड़ा था 1665 में England में plague फैला था जिससे एक लाख लोगों की मिरती हो गए थे यह 10 नहीं है यह एक लाख लोग है 1465 में England में plague फैला जिससे एक लाख लोगों की मिरती हो गए यह पुछ सकता आप लोगों से कि England में plague का फैला तो 1665 को और 1660 में London में अगनी कांड हुआ था और यह पांच दिन पांच रात तक जलता रहा था इतना अगनी कांड फैंकर था तो 1660 में अगनी कांड हुआ & 1665 में England में plague फैला था पहले अगनी कांड हुआ बाद में plague फैला था कलेरेंडन ने अपनी पुत्री का विवा कलेरेंडन की पुत्री थी जिसे एक अल उफ जा जाता है विवा चार्स दूतिये के भाई जेम्स दूतिये से कर दिया किसे तो जेम्स दूतिये चार्स दूतिये का एक भाई था उसने जेम्स दूतिये का भाई जेम्स दूतिये था उससे कर दिया अर्था जेम्स दूतिये का विवा हो गया कलेरेंडन की पुतरी के साथ और कलेरेंडन ने डंकर्क दूर्ग फरांस लूई चौदवे को बेच दिया अचाव की जबति, डंकर्क दूर्ग फरांस को बेच दिया तो उसके हांस के ली चौदवाँ जाने लगा अब नेक्स्ट केवाल मंत्री मंदल पांच मंधल देखें किभाल मंतरी मंदल का नाम तोल 5 मंधडिं होते थे तो किपने मंतरी होते थे , छाल्स मनतरी होते थे , किसके साथ तो लुई 24 वानी का और चाहिंस का निकाठ भर संतरर कि तब फिर इस ने अपनी राज को ली कि मैं तो कैतोलिक हुं चाल्स दूतिया धार्मिक अनुग्रे की गोसना 1672 इस भी में किया था कब किया था धार्मिक अनुग्रे की गोसना 1672 इस भी में देख लिए इसमें कहा रहा है धार्मिक अनुग्रे की गोसना और पूछेगा धार्मिक अनुग्रे की पर्थम गोसना तो जाएगा 1687 और धार् पर कब हस्ताक श्रित किया थे तो 1673 को और किलिफर्ड प्लस आर्लिंग गटन ये कैथोलिक थे कैथोलिक थे धार्मिक सहिसनुता की नीती का विरोधी कौन था देनवी और 1673 भी से 1678 भी तक यह मंतरी रहा था किसका तो चार्स दूतिय का मंतरी 1673 से 1678 भी तक कौन रहा तो द मैंकी से 1 दिक चार्स दूतिय के नाम से 20 नाम पुछ सकता है कि यह कथन किसका है लेकिन यह चांस का मैं पूछने का क्योंकि आप लोगों के हलके ही पूछे जाएंगे तो ये उमीट का मैं बस एक बार पढ़ लिजे कि ये किसने का था मैं कभी नहीं जुकूंगा मैं धमकियों से नहीं डरूँगा काणून और टर्क मेरे साथ है तो ये का था चाल्स दुटिये ने अब नेक्स देखते हैं नेक्स है शंचद आमंत्रित करने के पक्छ में कौन ता तो पैटिशनर्स था शंचद का समर्थक था पैटिशनर्स और इसे वीदल भी का जाता है या फिर लिबरल पाट्यी भी का जाता है next राजपक्स समर्थक के पक्स में कौन का था मतलब राजधर्म होना चाहिए चाल्स दुचे के बाद उसका बेटा बने फिर उसका बेटा बने इस तरह से तो इसके पक्स में था अबोरस कौन था अबोरस और यह तोरी डल से संबन्दित थे इसे कंजरवेटि भी का जाता है यह बहुत ज्यादा इंपोर्टेंट है यह डोनो लाइन इससे आप लोगों के बहुत सारे अब्जेक्टिफ सॉल्व होंगे आगे वीग दल के नेता कौन कौन थे तो वीग दल के नेता सेफ्ट बड़ी थे सेफ्ट बड़ी को एक उपादी दी गए थी अभी जस्ट बैक था और इसको जिसके तर्थ मिर्चुदंद दी गई किसे तो रसल और सिड्नी को चाल्स डूतिये ने 1681 से 1650 तक स्वेच्छा चारिता से राज किया था मतलब इसमें को इसको रोक टोक रोक टोक तो संसट के द्वारा होता था लेकिन यह अपना मनमानी से क्या 1681 से 1650 तक र पुर्टकाल की राजक्मारी कैथराइन बरगेंजा के साथ हुआ था और इसको दहेज में 8 लाक पॉंड मिला था आठ लाक पॉंड और बंबई दे दिया बंबई जाओ बंबई तुम्हारा जैसे रोकी भाई को बंबई दे दिया था तो इसके लिए वो समुद्दर से भी चोटा पर जा तो इसको दहेज के रूप में क्या-क्या मिला आठ लाक पॉंड मिला बंबई मिला टेंजियर मिला और चार्स दुतिये ने इसट-इंडिया कंपणी को बंबई किराएपर दे दिया यह याई सि का मतलब वा इस तिंडिया कंपणी चार्स्टियोर ने किसको और हॉल्रेंड के बीच विच हुआ इस युद में विजह हुआ ब्रीडा की संधी ये ऑच ज्यादा इंप्जाओ परता नाम् जख глаз नाम उसका नाम पर नूजरू और नको नाम जर्ट परा एक्सला सेपल या ट्रीडल संधी एक्सला सेपल या ट्रीडल संधी याbon biased यह तीनों एखी नाम है और यह 1688 में हुआ था तो इंगलेंड ऑलेंड और स्वेडन के बीच यह सब संधी इस्टेट अधिनियम डोवर की गुपत संदी इस्टेट अधिनियम आया था जिससे डोवर की गुपत संदी खतम हो गया थी जो कि फ्रांस के साथ किया गया था चाल्स दूतिये ने किया था डोवर की गुपत संदी फ्रांस के साथ तो ये इस्टेट अधिनियम पारिद करके 615 को चाल्स में अधिक्तार कौन रहते थे कैथोलिक फ्रांस में रहते थे इसलिए जो है चाल्स के साथ वो दोस्ती हमेसा बढ़ाना चाता था और England में दिखता रहते थे प्रोटे स्टेंट, इंगलें में कौन रहते थे प्रोटे स्टेंट, अब next देखते हैं, next exercise पहांच आता है आप लोगों का वैब अपुन करांती और जैम सदूतिये, राजा के देवी अधिकारों के समर्थक कौन थे, तोरी डल ये राजा के किया कि खुरी नियाले कब हुआ था, किसके सासनकाल में हुआ था, आपको बता सकते हैं, खुरी नियाले किसके सासनकाल में हुआ, जैम सदूतिये के सासनकाल में हुआ, और नियादे सुसमे थे जैफरेज, जैम सदूतिये लंदन में नविन गर्जाकर बनाया, नविन गर कहां बंदी बनाया तो सेजमें नमकस्थान पर जेम्स दूतिये ने विस्वित डालों में हस्ते छेप किया और वहां का कुलपती सब को कैथोलिक बना दिया था जो जो कैथोलिक होते थे उन्हें इस कुलपती का पड़ दीन का पड़ यह सब का पड़ दिया जाता था तो वि से कमेंट आते हैं कि मेरी इसरी पतनी कौन थी तो दूसरी पतनी ती दूसरी पतनी थी तो रक्तहिन क्रांटी 10 जून 1688 में इसके पुत्र का जनम गए तो 1688 में ही फिर गुरपन क्रांटी वी थी जेम्स दूत्य का दामाद कौन था तो विल्यम ओफ औरेंज 6 की बड़ी पुत्री के साथ इसका विवावा था हॉलेंड का जोकी सासक था और पांच नुमबर 1688 इस जेम्स दूत्य ने क्या कहा इस्वर दया कर मेरे अपने ही बच्चे मेरा साथ छोड़ चुके हैं ऐसा किस ने कहा तो चार्स दूत्य ने ऐसा कहा क्योंकि उसका छोटी पुत्री और सेनापती जाके विल्यम से मिल गया था टाइस दिशंबर 1688 को राज मुहर को टेमस नदी में फेक कर फ्रांस भाग या कौन भाग या तो जेम्स दूत्य भाग या यह था यहाँ पर यह सारे जेम्स दूत्ये से निकल के आई हैं लकी तो यह सब जेम्स दूत्ये से संबंदित है अब आगे जेम्स दूत्ये के बाद इंगलेंड की गद्धी पर कौन बैठा तो विलियम तथा मैरी गद्धी पर बैठे विलियम और मैरी मैरी कौन थी तो जेम्स दू पीट्टी में आप लोगों oका तो नीटि में हुआ था तो यह आप लोगों का है थे सम्बंदित कुशियन अ बात करेंगे मेरी बात करेंगे चोटा पीट के भारे मिवासर करेंगे एसके अतरिक्ट विलियम ओफ ओरेंज की बात करेंगे इस सब के बात उसमें करेंगे बहुत ही जादर बरा चेप्टर वो उसमें आप लोगों के बहुत ज़्यादा objective निकलेंगे बहुत ज्यादा important एक कर लेते हैं लेते हैं तो आपका 70% आजाएगा माक्स और 100% माक्स लाने के लिए आप लोगों को जो है कम से कम एक्सराइज 10 तक कंप्लिट करना है और जो बच्चे आराम से टेंसन फ्री होके देना चाहते हैं तो वह एक्सराइज 6 तक कर ले जो कि आज या फिर कल सुबह तक में अप्लोट कर जी जाएगी ओके आप लोगों को बस एक्सराइज 6 तक यह कंप्लिट कर लीजिए और फिर जो आप लोगों का दिया है वह कंप्लिट कर लिए बस आप लोगों का तैयारी अच्छे हो गई और कोई बिना डर के कोई ट साइस तक जब करवा दिया जाएगा तो आप लोगों खुद समझने लेगें के पीडियो की बात की यह कहना क्या जा रहा है तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और आप लोगों का जल नहीं वो जो अब्जेक्टिव बच्चा है 238 अब्जेक्टिव लगबग वो मिलते हैं में थैंक्यू